नमस्कार चार का चक्रव्यू देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सबा शाहिद शेग नेता होया अपराधी आतंकी होया जिहादी जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यू के चक्र से नहीं बचेगा उनके कारणामों को एक्सपोस करूँगी एक एक करके पूरी डिटेल में के गुनाहों का काला चिठा खोलूंगी तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यू के चक्र में आ गया है वह है यूनिफॉर्म सिबिल कोड दूसरी खबर में बात लव जिहाद की तीसरी खबर में बात अखलेश यादव की चौथी खबर में बात मुखत ला ले सकती यूपी राज्य विधी आयोग पहले ही समान नागरिक सहीता लागू करने पर सहमती दी गई थी लेकिन अब देश में यूसीसी को लेकर जिस तरह का माहौल बन रहा है उसके बाद विधी आयोग एक बार फिर से एक्टिव हो गया ऐसे में जल्द ही आयोग पर सध्धान्तिक सहमती देवी थी जिसमें आयोग ने कहा था कि क्रिमिनल लौ यानि अपराधिक कानून की तरह राज्य में समान नागरिक सहीता को ऐसे लागू करें कि सभी धर्म में सुईकार हो लेकिन पिछले कुश दिनों से उत्तराखन समेत पूरे देश में अब इस सिफारी शो को योगी सरकार को सौब सकता है इससे पहले बीजेपी शाषित एक और राज्य में भी यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट पर आगे बढ़ेगा इससे पहले उत्तराखन में कॉमन सिविल कोर्ट पर बात काफी आगे बढ़ चुकी है उत्तराखन ने यूसीसी पर ए कानुन लागू हो जाएगा अगर सब कुछ सही रहा तो उत्तराखन के बाद उत्तरप्रदेश सरकार भी उनिफॉर्म सिविल कोर्ट को लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकता है दूसरी खबर में बात लव जिहाद की उत्तरप्रदेश में लव जिहाद का एक नया मामला सामन की और फिर उसका ब्रेन वौष कर निका किया इसके बाद आरोपी ने कोँप रतारित किया हैं इसमें और गया पीछे पीज़ ने सरसले में बराद्री थाने में तहरीड दी है पुलिस ने तहरीड के अधार पर मामली की चांच शुरू कर दी हैं पीडिता ने पुलिस को दिये शिकायत में बताया कि वो मूल रूप से लखनों की रहने वाली है। लखनों में ही पढ़ाई के दौरान साल 2006 में उसकी मुलकात अलिगड के रहने वाले अबू आमीर अंसारी से हुई थी। उस समय आरोपी ने अपना पली चय हिंदू नाम अमित के रूप में दिया। आरोपी ने पहले उसे प्रेम जाल में पसाया और फिर ब्रेन वौश कर अलिगड के गौसिया मजृद में निका कर लिया। इसके बाद जब वो आरोपी के घर पहुंची तो एक तरफ उसने अपने घर वालों से रिष्टा तोड़ लिया। वहीं सस्राल वालों ने ना केबल उसे प्रतारित करना शुरू कर दिया बलकि घर से निकाल भी दिया। परिशान होकर उसने आरोपी और उसके परिवार के खिलाफ पुलिस में केश दर्श किया। पेडिता ने बताया किस मामने में उसे जीत मिली और कोर्ट ने अलिगर वाला मकान उसके नाम करने के आदिश दे दिया। लेकिन आरोपी उस मकान में ताला लगाकर बरेली भाग गया। ऐसे में वो भी उनकी पीछे पीछे बरेली आई लेकिन यहां आरोपी उने उसके साथ बिरी तरा से मार पिट की। इस सिल्सिले में पीटिता ने पुलिस में शिकायत दी है। उदर सोशल मीडिया में इस सलसले में एक वीडियो भी वाइरल हो रहा है। पेडिता के मताबिक आरूपी ने अपनी वहन रानी उम्मे हबीबा और भाई अबू सईद को भी निका से पहले उससे मिलवाया। लेकिन इनका भी हिंदू नाम ही उससे बताया गया। बरेली के बरादरी थाना प्रभारी हुमांशू निगम ने बताया कि शिकायत के अधार पर मामली की जाच कराई जा रही जो भी तत्थे सामने आएंगे उसके मताबिक आगे की कारवाई होगी। तीसरी खबर में बात अखलेश यादव की। उत्तर प्रदेश के मौ जिले की घोसी विधान सभा सीट पर उपचुनाओ होने में अब कुछ ही समय रह गया। इस उपचुनाओ में मुखे रूप से दो पाटियों के बीच कड़ी टकर देखी जा रही। समाजवादी पाटि के प्रत्याशी सुधाकर सिंग तो वहीं सीट से विधायक रह चुके। बीजेपी प्रत्याशी दारा सिंग चोहान के बीच इस सीट को लेकर कड़ी टकर देखने को मिल सकती। फिलहाल अगामी लोग सभा चुनाओ से पहले जनता के मन को परखने के लिए सत्ता रूड और विपक्ष दोनों ने ही चुनाओ जीतने की जोर आजमाईश कर रखी है। ऐसे में आए दिन पक्ष और विपक्ष के नेता एक दूसरे पर निशाना साधिते नजर आते। हाली में उत्तरप्रदेश के डिप्टी सीयम केशव प्रसाद मौरी ने एक नीजी यूट्यूब चैनल के बाचीत के दौरान सपा को अपने निशाने पर लेते हुए उसे खत्म हो चुकी पार्टी बताया। बाचित के दोरान डिप्टे सीम केशव प्रसाद मौरी ने कहा कि सपा को बहुत बड़ा धक्का लगेगा आठ सितंबर को जब यहां की जनता का आशिरवाद भारते जनता पार्टी के प्रत्याशी दारा सिंग चोहान को कमल के फूल को खिला कर प्राप्त होगा डिप्टे सीम केशव प्रसाद मौरी ने सपा पर निशाना साथ देवे आगे कहा कि सपा एक समाप्तवादी पार्टी सपा अस्त हो चुका सूरज की तरह सपा को वोट देने का महत्व वोट कुए में डाल देना है बरबात कर देना है वहीं दूसरी और केशव प्रसाद मौर को खत्म करने का यह उचित समय है इसके साथ एक बार फे सपा पर निशाना साथ देवे कहा कि मैं कहता हूं समाजवादी पार्टी को जनता के आशिरवाद से इस समय आईसीउ में पड़ी हुई है और कोई उसे ऑक्सीजन नहीं देना चाहता है कोई गुंडागर्दी को अपराद को दंगागिरी को वापस नहीं लाना चाहता है सभी लोग चाहते है कि घोसी का विकास हो प्रदेश का विकास हो देश का विकास हो और साथ ही किसान का भी विकास हो चौती खबर में बात मुखतार अंसारी की उत्तर प्रदेश के इटावा से बड़ी खबर सामने आई है दरसल माफिया डॉन मुखतार अंसारी के गुरू और गुरू भाई को उत्तर प्रदेश की इटावा स्थिद सेंट्रल जेल में कैद कर दिया गया है जेल में दोनों ही कैदियों पर कड़ी निग्रानी की जा रही है वही मिली जानकारी के अनुसार माफ्या मुखतार अनसारी के गुरू और गुरू भाई को गाजिपूर से कड़ी सुरक्षा के बीच इटावा सेंटरल जेल के स्पेशल सेक्योरिटी सेल में कैट कर दिया गया है इटावा सेंटरल जेल के वरिस्ट जेल अधिक्षित डॉक्टर राम धनी ने बताया कि भीम सिंग और हरियर सिंग को सेंटरल जेल में शिप्ट किया गया है उनको इस पेशन निगरानी में रखा गया है उनसे मिलने के लिए सिर्फ परिवार के ही व्यक्तियों को अनुमती है लोकल इनफर्मेशन यूनिट और जेल के अधिकारियों के समक्षी उनके परिवार की मुलकात कैमरे की निगरानी में करवाई जानी के निर्देश हैं वही जानकारी के अनुसार मुखतार अनसारी के गुरू और गुरू भाई के इटावा के सेंट्रल जेन में कैद होने के बाद पुलिस और प्रशासनी का अधिकारी यो कि जमेदारी कही न कहीं बढ़ जाने की उम्मीद जताए जा रही। शाशन के निर्देश पर माफिया डॉन मुखतार अनसारी के गुरू और गुरू भाई गाजी पुर से कड़ी सुरक्षा के बीच लाकर कैद कर दिया गया। की डिकॉर्डिंग के बीच मुलकात कराई जाईगी। जेल मैनुएल के मुताबिक दोनों कैदियों से जुड़े हुए मुलकातियों की मुलकात कराई जाईगी। आपको बता दे 3 औगस 1991 को कॉंग्रेस पार्टी के मौजूदा अध्यक्षर जड़ाई के भाई अब्देश राई के हत्या कर दी गई। इस मामले में माफ्या मुक्तार अंसारी और भीम सिंग समेत कई अपराधी नामजद किये गए थे। इतावा जिले की महौल सेंट्रल जेल उत्तर प्रदेश को 16 सेंट्रल जेल है। ये यूपी की सभी पास सेंट्रल जेल से सबसे हाई-टेक जेल में शुमार है। यही वज़ा मानी जा रही है कि इतावा के सेंट्रल जेल में कुख्यात अपराधियों को रखा गया है। फिलहाल के लिए चार का चकड़ियों में इतना ही, देखते रहे हैं कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश। नमस्कार। और पॉलिटिक्स की हर नख्स को खूप पहचानता। संघर्ष पी सियासत से सत्ता के सिंधासंता। मैं हर खमर से खरा सच निखानता। ना कोई दौड ना कोई रेक्स। क्यापिटल टीव उत्तर प्रदेश। क्यापिटल टीव उत्तर प्रदेश।